नमस्कार दोस्तों स्वागते हमारे यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 28 मार्च से 11 अप्रील तूला राशी के महारासी फल के बारे में यह 15 दिन में मा लक्षमी का आसिम किर्पा आप पर बने हुए हैं मा लक्षमी आपके सर पर अपना हाथ रख दिये हैं और वह सारे काम आसानी से बनते जाएंगे जो आप कभी भी होना शमभब नहीं सोचे थे जी हाँ दोस्तों तो चलि दोस्तों आपको इस वीडियो में किन चीजों से बचना है किन चीजों से फाइदा होगा आपकी लव लाइप के से रहेगी केरियर के सा रहेगा बिजनस और बैपार के सा रहेगा और स्वास्ति की महत पुन जानकारी इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका सुबरंग और सुबरंग क्या है दोस्तों आपका भी रासी तुला है तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिशना करें और इसे अंत तक जरूर देखें वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगंशे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करें जिससे समय समय पर हमारी नए वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंश सके तो चेली दोस्तों बात करते हैं या 15 दिनों में मालक्षमी का आशिरवाद आपे केसे बने हुए हैं बात कर लेते हैं चानक निति ज्यान के बारे में चानक निति कहते हैं कि उमीद हमें कभी छोड़ कर नहीं जाती जल्दवाजी में हम ही उसे छोड़ देते हैं इसे के साथ राजनिती में हिसाना लेने का सबसे बड़ा दंडया है कि आयोग व्यक्ति सासन करने लगते हैं इसे के साथ दोस्तों सिर्फ उतना ही विनमर बनो जितना जरूरी हो वे वज़ा कि विनमरता दूसरों को एहम को बढ़ावा देते हैं जिहां दोस्तों अगर आप इस वीडियो से सहमत हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करें दोस्तों बात करते हैं कि मा लक्ष्मी ने आपके सर पर हाथ केसे रख दी हैं केसे वह सारे काम आप बनने लगेंगे जो आप कभी भी होना समभब नहीं सोचे थे जिहां दोस्तों आपने कभी भी हर किसी इन्सान को गरीब हो या फिर अमिर हो नंगडा हो गुंगा हो किसी को आपने अलग से नहीं देखा है आपने शब को एक समान मानते चले गए हैं इसलिए दोस्तों भगवान ने अच्छे कर्म होने के कारण आपको भी उसी तरह आपके साथ चलने को तयार हो गए हैं और आप वह सारे आपके कस्टों का निवारन समान लक्षमी अपने उपर ले ल आप जिस कार में हाथ बढ़ाएंगे उसमें आपको जंडा गारने में सफलता मिलेंगे दोस्तों आज कोई खास सुप समाचार मिल शकता है इसलिए किसी भी फॉनकॉल यादी को नदर अंदाज ना करें कुछ समय से चली किसी दुविदा और बेचेनी से आज रहत मिलेगी अधादमी और धार्मी गतिविदियों में समय बेतित करना आपको पोजिटिव बनाएगा उस्तों फाइनल समिदियों जना को कारूप देने का अनुकुल शमय है इसे समिदि सकार्तों को परणाम सामने आएंगे मन मताबित काम बनने शे उथल पुथल भरी दिनचारिया से रहत मिलेगी युवां को जैसा भी रोजगार समिदि अफसर सुलब हो हासिल कर लेना चाहिए अपनी दिनचारे में कुछ परिवर्तन लाने के लिए आपके परियासत काफी हद तक सफल रहेंगे समाजिक गतिविदियों में आपका विश्यस योगदान रहेगा मित्रों त अखराखा तो था सुधार समंदिक कारे में भी उचीत समय वेतित होगा सभी सदस आपस में बैटकर एक दूसरे से अपने विचार साजा करेंगे इस तो समय कुछ मिला जुला ही वेतित होगा पर तो आपका रिस्तों के परती आदर मान आपसी समंदों को और अधिक करें इसे आपको कोई निर्ने लेने से सहायता मिलेगी किसी परकार की दूविदा होने पर परिवार जनों का सहयोग आपको निर्ने लेने में मदद कर सकता है दोस्तों पिछले कर्म अच्छे परदान होने के कारण भागवान की किरपा आप पे बनी हुई है किसी व्यक्ति इसे समंदी योजना भी बनेगी दोस्तों नेगेटिव में गुसी और आवेज जैसे नकार्तों बातों पर काबू रखना जरूरी है दोस्तों गुसा बहुत खराब आदत होता है इसे आप कभी भी आगे नहीं बढ़ सकते हैं गुसा एसा सब्द है जो कि आदमी को कभी आग सुनी हो शक्ती है बेतर होगा कि किसी अनुवी व्यक्ति की मादस्ता सामिल करें दोस्तों कुछ समय बच्चों के साथ जरूर वेतित करें उनकी समस्यां को समाधान में सहयोग भी जरूर करें इसे समय वहान अथवा परपटिक खरित समंदी को योजना बनाते समय बहुत ही अधिक सावधानी बरते हैं कोई बड़ा खर्चा भी सामने आ सकता है उस्तों अपनी बस्तों को उचित सम्हाल कर रखें आगकी लवपरवाई से कोई महत्पुन बस्तों हो सकती है किसी अचाने व्यक्ति से अपने व्यक्तिगत योजना को शेर ना करें किसी गयर काननिक का साम में रूची ना लें इनकी वज़े से आग किसी मुश्किल में पढ़ सकते हैं दोस्तों किसी विप्रित परस्तियों में घावराने की बज़े उनका सावधान ढोड़ने की कोशिश करें तता जीवन की वास्तिकता को समझें अपने मन मुतावित कोई बात ना होने से कु समंदी उचीत जानकारी आवश्या हासिल करें नेवे समंदीकार में भी किसी परकार की गलती हो शकती है इसलिए किसी पढ़ोसी के मुश्किल समय में उसकी मदद करना आपको शकून देगा तता समंदों में भी मदूरता आएगी तो दुसरों की मदद करने के चक्कर में अ अपने पढ़ाई पर ज्यादा ध्यान देने की जरुरत है अपनी महत्पुन बातें किसी से भी सेर ना करें तता जमिन जायदात अत्वा रुपे पैसे समंदीक कोई करवाही करते समय ध्यान दें उसके कारे के बारे में पूरी तरह जानकारी आवश्य कर लें कोई भी काम जल्दवाजी में ना करें ओफिस के कारें को घर में करने की वज़े से बहुत ही दिकतें आएगी बेतर होगा कि किसी अधिकारी की सला अवसल है वैसा गतिविदियां समाने रहेंगे कुछ और मिलने से रहात मिलेगी इसलिए कारे परनाली में कुछ बदलाव लाना जरूर से पॉन तथा इंटरनेट के मार्ण से अपने संपर सुत्रों का धार बढ़ा है उसको मार्केटिंग समisions कारे प्रामर में नई तेकनीक का उपंएग करना जरूरी है मिडिया और इंटरनेट के मार्ण से अपने कारे की करने का प्रियाश करें रहें ने डिस्सी दि आपको फाइदा होगा दोस्तों कुछ समय से कारे छेतर में जो परिशानियां चल रही थी आज उनमें सुधार की भावना है कार के प्रगर्ति कुछ महतवपून आफसर मिल शकते हैं सरकारी कारियों को कुरा करने में आपको किसी परभावसाली वेक्ति की मदद मिलेगी दोस्तों व आपको आवासी सफलता मिलेगी वहीं बात कर लेते लवलाइब की पती पत्नी आपसी समान्जा समधूर बना कर रखें क्योंकि आपसी मदवेदों का असर घर के वैस्ता पर भी पढ़ सकता है उस्तों परिवारी सदेशों के बीच सुखद और प्रेम पुर्ण वहवार बन तो अपना इंफ्यूस सिस्टम मजबूत रखने के लिए आरुवेदिक चीजों का शेवन करते रहें वैस्ता कि वाजुद अपने दिंचारे और खानपान पर भी ध्यान देना जरूरी है गैस और कब जेसी इस्ती रहेगी अपने स्वास्त के प्रति सजग रहना आपको सा आश्ना निर्वत होके 11 दुरवा पत्तियां श्री गनेश के पेट पर चिपकाएं श्री गनेश जी को बुद्दवार के दिन चार मोदोग्या लड्डू का भोग लगाएं श्री गनेश को अपनी ताकत बनाना है तो लाल गुड़हल का फूल उनके सीर पर चड़ाएं और सुखने पर उसे पर्स में रख लें इसकी कारण दोस्तों आपके घर में सुख समरधी और आपके पर्स में धन की कमी कभी नहीं होगी दोस्तों आप बात कर लेता आपका भागशाली रंग और भागशाली अंक क्या है दोस्तों आपका भागशाली रंग आश्मानी है और प्राप्त हो सच्चे दिल्शे कॉमेंड बॉक्स में ओम गनिशाय जडूर लिखें और वीडियो को लाइक सेर जडूर करें धन्यवाद